नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं smoother cream के बारे में। इस क्रीम के फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको लगाना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, smoother cream आती है एंटेक्स यानी कि एल्डर कंपनी की और इसका एम आर पी एक सौ पैंतीस रुपये होता है। लेकिन दोस्तों ये जेनरिक प्रोडक्ट है तो थोड़ा आपको कम प्राइस में मिल सकती है। और इसमें जो सॉल्ट है, जो कंटेंट्स है इसमें, वो है calcium dobesilate, lignocaine, hydrocortisone acetate and zinc cream. तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग बवासीर, खूनी बवासीर को ठीक करने के लिए किया जाता है। उसमें आराम दिला, दिलाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि बहुत ज़्यादा खून आ रहा है या फिर उसमें जलन है, खुजली है, दर्द हो रहा है और मस्सों से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है या फिर अंदरूनी मस्सों में ब्लीडिंग हो रही है, यानी कि अंदर भी कई बार मस्से होते हैं तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बादी बवासीर हो या फिर खूनी बवासीर हो, दोनों प्रकार की बवासीर में इसका उपयोग किया जा सकता है। और जलन, खुजली और और भी इसके मतलब जैसे कि बवासीर को मतलब ये जड़ से तो नहीं ठीक करती है, फिर भी उसमें अगर जो खून, ब्लीडिंग, खुजली वगैरह है उसको आराम कर देती है। और इसको लगातार इस्तेमाल करने से, साथ में और भी मेडिसिन जो होती हैं इस्तेमाल करने से आपका जो है ब्लीडिंग बवासीर है वो ठीक भी हो सकती है। अगर ज़्यादा बड़े मस्से हो जाते हैं दोस्तों तो उसका दोस्तों ऑपरेशन ही होता है, आपको पता ही होगा। फिर भी अगर थोड़ी होती है या अंदरूनी हो, मतलब शुरुआती बवासीर है तो इसका उपयोग करके और साथ में जो मेडिसिन देते हैं आपको डॉक्टर, उसका इस्तेमाल करके बवासीर को ठीक किया जा सकता है। तो आपको भी अगर ऐसी प्रॉब्लम हो है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के आपने इसका उपयोग नहीं करना है। अपने फैमिली डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह ज़रूर ले लेनी है। और इसको लगाने का तरीका दोस्तों बिल्कुल सिंपल होता है कि आपने मस्सों के ऊपर उंगली की मदद से लगा सकते हैं। इसमें एप्लीकेटर नहीं दिया गया है तो उंगली की मदद से आप उंगली पे रख के क्रीम को मस्सों पे और लेटरिन वाली जगह पे आप अंदर तक इसको लगा सकते हैं। सुबह शाम लगाना है शौच के बाद। और इसके साइड इफ़ेक्ट दोस्तों वैसे कुछ नहीं देखे गए हैं, फिर भी इसको लगाने से अगर आपको जलन होती है बहुत ज़्यादा या फिर रेडनेस हो जाती है या फिर खुजली होती है इसको लगाने के बाद ज़्यादा हो जाती है, तो आप इसे बंद कर सकते हैं और अपने डॉक्टर को भी ज़रूर दिखा सकते हैं। और इसको लगातार इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि दो से तीन महीने, चार महीने, जब तक आपके डॉक्टर बताएं आपको, क्योंकि हर मरीज़ की अलग-अलग कंडीशन हो सकती है। तो इस वीडियो में हम, हम आपको पूरी तरह से नहीं बता सकते हैं कि आपने इतने दिन ही इस्तेमाल करना है, फिर भी आप इसे दो तीन महीने, जैसे जितने दिन आपकी मेडिसिन चलती है उसी प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।